भारतिय डिसेबल क्रिकेट काउंसिल अफ इंडिया और फिजिकल चैलेंज क्रिकेट असोसियेशन अफ इंडिया के पदादिकारियों के द्वारा बिवानी में पत्रकार वारता का आयोजनकर दिव्यां क्रिकेट का शेड्यूल जारी किया गया इस दोरान PCC AI के रास्टिय अध्यक्ष सुरेंद्र लोहिया और DCCI सदस्यवा PCC AI के रास्टिय महासचेव रवी चौहान ने पत्रकार वारता को संबोधित किया जैसा कि आपको मालूम है कि दिव्यां किर्केट का लैदर की बोल से 11 साल पहले जनम हुआ था उससे पहले टैनिस की बोल से खेला जाता था लेकिन 11 साल पहले जो शुरुवात लैदर की बोल से हुई है वो अब इंदुस्तान में ही नहीं पूरे विश्व में भी बारत का नाम उजवल हो गया है क्योंकि 2019 में वर्ल्ड कप भी जित के आई थी हमारी टीम और अब आने वाले टैम में जैसे मेर कप है गवालियर में उद्यपूर में 24 राजजे का बड़ा टूर्नामेंट है उसके बाद एप कप है जो की एदराबाद के सहर में खेला जाएगा मेरी आनन चुक्का जी जी बात हुई थी जो की फाउंडर है एप कप के आश्टेलिया रहते हैं उन्हें कहा कि पिछरी साल से भी अच्छा आपकी बार हम और गिनाइज करेंगे तो यह बहुत अच्छी बात है कि दिरे दिरे बहुत अच्छा डवलेप्मेंट होने जा रह है आप लोगों के सहयोग के बगार यह इतना बड़ा मंजिल इन दिवियांग किरकेट के लाडियों का नहीं होता है क्योंकि आपको मालूम है कि 11 साल पहले कैसे यह विकलांग डबो में बैठके जाया करते थे हमारे आत्मा मन से रोती थी कि ऐसे पहले ही बगवान ने इनक तो थोड़ा वो कर रख है और दिवियांग उपर से यह एक के उपर एक बैठके जाते थे लेकिन जब से मैंने अपनी टीम का यह संस्ता फिजिकली चैलेंज किरकेट असोशेशन ओप इंडिया बनाई है तो यह संकल्प लिया था कि कोई भी खिलाडी बगर ऐसी के और वाइजाज के हम नहीं बेचेंगे उससे खिलाडियों का एक एक गाउं से सहर में तो खिलाडी थे लेकिन गाउं से इतने खिलाडी अब आगे हैं कि 28 राज्यों में हमारी दिवियां किरकेट असोशेशन बन गई है आपको मालूम है कि देखिए कि हमने कोईड के समय भी आनज चुका जीने पैसे वेज़े थे हमने सभी खिलाडियों को उसे मैल्प की थी और जो भी हमार से जितनी भी होती है हम खिलाडियों को एक लाग रुपे पचास जार रुपे और आने जाने का खर्चा और देशी ज देते हैं बाहर की विदेश की टीम आती है तो हम इनको फाइश्टार होटल में रहने की सुईदा देते हैं कि देखे मैं आपको बताऊं मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि अर्याना में एक ही बार में हमारे 28 दिव्यांग कि लाड़ी डी प्लान में लगे थे वो भी हमने इनके फारम बगरा बरके दिये थे तो वो भी एक अच्छी सुईदा है आज वे 35-45-45 जार रुपे की सर्विस करते हैं और किरकट भी खेलते हैं उनको छुटियां भी मिलती है और दो तिन तो अधिकारी बहुत बड़े पी डवलूडी में लग गए हैं तो हमें बहुत खुशी हो रही है कि हमने अर्याना ही नहीं सभी राज्यों में अब इन खिलाडियों का कोटा के अंगर सरकारी जोब मिलने लगी है अभी आठ सितंबर से 10 सितंबर से 14 सितंबर तक तो गवालियर में होगा वो मेर कप होगा उसके बाद बहुत बड़ा टुर्णामेंट जोगी 24 राज्यका होगा 24 राज्यके फिलाडी आएंगे वो उदेपुर में होगा जो कि नाराइन संस्था और बी-सी-सी-ाई के सहयोग से होगा वो तो मेर कप करवा रहे हैं तो सब मनलब उनकी तरफ से होगा यह स्पोंसर्शिपी है क्योंकि इनाम भी है और अच्छा रहने खान का और का स्वीदा आने जाने की टिक टेक बनवाना यह स्वीदा अभी मिलनी सुरू हो गई है लेकिन दिरे दिरे मुझे पूरी उमिद है कि वी-सी-सी-सी-सी-ाई के जी जैसाजी इनको पूरा पूरा सहयोग देंगे मुझे पूरा-पूरा विश्वास है कि देखिए हम इस पर प्लान कर रहे हैं कि जो है पांस टी-ट्वंटी हों और दो वंडे मैचीज हों तो एक अच्छा खासा हम लंबा ये शीडूल रखेंगे क्योंकि इंग्लेंड से बार-बार तो आया नहीं जाता तो चाहते हैं कि काफी अच्छे मैचीज मिलें और अलग सर देखने के लिए तो मैं चाहता हूं कि सब लोग आएं सपोर्ट करें इसके लिए कोई फीस भी नहीं है यह बिल्कुल ठीक बात है इसका हम परसांड जो है जैसे फैन कोड है जी यो से भी बात चल रही है अभी आपने देखे होंगे कि पीछे पीछले दो दिन में ही बी सब्सक्राइब करें तो कोशिश करेंगे इस बार कि जो बीशी जाएंगे तो अच्छा रहेगा